हम्म, तो मैं देख रहा हूँ आप सब तब से ना इन दोनों के बारे में कोई ना कोई खिचड़ी पका रहे हैं। अ, तो मैं देख रहा हूँ ये ड्रामा बहुत लोगों ने पसंद किया है और ये चीज़ हासिल करना बहुत मुश्किल होता है और उसकी रेटिंग्स भी बहुत ज़बरदस्त हैं। जैसा कि मैंने पहले भी जिक्र किया है कि ये सब डायरेक्टर, राइटर, एक्टर्स और एक्ट्रेसेस की मेहनत का कमाल है, लेकिन एमरे किने की एक्टिंग की तो हम सबको दाद देनी बनती है। सब एक्ट्रेसेस और एक्टर्स तो बहुत ही अच्छे हैं, लेकिन वो तो कमाल आदमी है, उसकी बात ही अलग है। आपकी ड्रामा की शोहरत के मुतालिक क्या ख्याल है? नौजवान नस्ल के लिए तो बहुत सारे ड्रामे हैं जिनमें बेशुमार स्विमिंग पूल वाले सीन्स भी हैं, है ना? डायलॉग्स होते हैं और बाकी सब स्विमिंग पूल के अंदर। <laughs> ड्रामास में तो चीटिंग ही ज्यादा चलती है और अगर देखा जाए तो आपके ड्रामा में भी वही चीज पाई जा रही है, लेकिन आपके वाला बहुत ही अच्छा जा रहा है। वैसे आपके ख्याल में इसकी शोहरत की असल वजह क्या है?
हमने इसके बारे में पहले भी बात की है। दरअसल बहुत सी चीजें हैं इसके मुतालिक। आ, सबसे पहले तो इसकी कहानी डेनिज और केंक को दाद देनी बनती है। उन्होंने बहुत अच्छा काम किया है और इसके अलावा सारी टीम का भी, सबने ही बहुत मेहनत की है। सुनने में शायद हैरान कुन और बचगाना सी लगे आपको, लेकिन हम आपस में बहुत अच्छे दोस्त हैं।
अच्छा, अच्छे दोस्त भाइयों की तरह होते हैं वैसे।
जी हाँ, बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं हमारे एक दूसरे के साथ।
अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है ये।
जी जी बिल्कुल, भाइयों की तरह।
सेम एनर्जी के साथ हमने पहले एपिसोड से लेकर आखिरी एपिसोड तक काम किया।
ओके, हाँ फाइन।
जी बिल्कुल, पहले दिन जैसे ही एनर्जी थी सब में, बहुत मेहनत की है सबने।
जी बिल्कुल, बड़ी लगन से काम किया है सबने।
अ, तो मैं लड़कियों से पूछना चाहूंगा, तो लड़कियों आप सब मुझे अपने किरदार के बारे में बताइए, क्या ख्याल है आपका कि अ, वो भी दिलचस्प है या नहीं है? लेकिन तुम्हारा रोल तो टॉम बॉय जैसा है बुरकू, लेकिन आपका थोड़ा सा मुख्तलिफ किरदार है उसमें।
<laughs> टॉम बॉय।
अच्छा तो बुरकू, आप मुझे अपने ख्यालात के बारे में बताइए, इस ड्रामा की शोहरत के पीछे किस चीज का ज्यादा हाथ है?
मेरा ख्याल है हम सबको ही बहुत उम्मीदें थीं। हम सबको एक दूसरे से बहुत ही प्यार है और सबने पहले ही एपिसोड से बहुत ही दिल लगाकर काम किया है, बहुत हंसी खुशी किया है सब कुछ।
हम्म, ओके।
और मेरे ख्याल से ये चीज़ सबसे अहम होती है, इसके बगैर कोई भी ड्रामा नहीं चल सकता। ये बहुत ही बेसिक चीज़ होती है।
अ, ड्रामा में आप लोग अ, एक दूसरे से अपने जज्बात का, अ, मतलब आप और टोलगा एक दूसरे से अपने जज्बात का इजहार नहीं कर पा रहे होते हैं, इसकी क्या वजह है? लोग इस चीज के बारे में भी तजस्सुस में हैं कि क्या आप अपने बॉयफ्रेंड को भी टोलगा की तरह पसंद करेंगी?
आपका मतलब अली है या तोलगा?
हाँ, ये भाई बनता है।
<laughs>
<laughs> मैं तो बता नहीं सकता आपको अपनी खुशी का आलम। मैं जो आपसे कहलवाना चाह रहा था आपने खुद ही वो कह दिया।
क्या मैं कुछ कह सकता हूँ?
<laughs>
मैं ये कहना चाहता हूँ कि हमारे बीच ऐसा कुछ नहीं है।
करते हैं कुछ इस बारे में। देखिए, आप दोनों अगर हमें बेवकूफ बना रहे हैं तो अभी बता दें हमें,
<laughs> हम बस साथ
<laughs>
क्योंकि लोग तो इस बारे में बहुत सारी बातें कर रहे हैं, लेकिन आप बताएं कि सच क्या है।
जी हम तो बस साथ में काम करते हैं।
हाँ,
ये हमारे किरदार अली और सैलन के प्यार का नतीजा है, जो लोग समझते हैं।
अच्छा, तो आप बताएं कि सैलन को अली से प्यार क्यों है?
सेलिन को अली से प्यार क्यों है? क्योंकि वो बहुत ही प्यारा इंसान है और सेलिन को उसमें एक मासूमियत नजर आई थी, लेकिन अब वो दरअसल जान गई है कि वो कितना स्ट्रांग इंसान है और इसी वजह से सेलिन को अली से बेतहाशा मोहब्बत है।
लेकिन उसके बाबा की तरफ से उसमें एक पागलपन भी होता है।
हाँ जी बिल्कुल है, लेकिन इसको उसका नहीं पता, नहीं पता कुछ भी।
<laughs> मैंने उसका ये रूप <laughs> कभी भी नहीं देखा। सही।
अच्छा, तो आपको नहीं पता, लेकिन एक मर्द होते हुए मैं तो देख सकता हूं कि ये चीज अच्छी है या बुरी है।
जी बिल्कुल ठीक कहा है आपने। जी हाँ।
सेलिन भी कुछ इसी तरह का ही है। <laughs>
<laughs> चलें, एक मैं आपसे सवाल करता हूं, आप मुझे ये बताइए कि आप अली जैसा बॉयफ्रेंड पसंद करेंगे या नहीं? बताएं मुझे।
हाँ, करूंगी।
अच्छा, करेंगी आप। और बुरकू, क्या आप सावस जैसा बॉयफ्रेंड पसंद करेंगी? आ, ये सब आ, लोगों के लिए बहुत मुश्किल चीज़ है। आ, मैं आपका नाम भूल गया, आपका ड्रामे में क्या नाम था?
सावस।
ओके, तो बताएं बुरकू।
<laughs>
बुरकू के लिहाज से मैं बिल्कुल भी पसंद नहीं करूँगी।
क्या वाकई?
जी बिल्कुल।
आ, लेकिन ऐसा क्यों कह रही हैं आप?
दरअसल अम, कैसे समझाऊँ आपको, मुझे हंसमुख लोग ज़्यादा पसंद हैं।
तो सवस नहीं है क्या?
<laughs> मुझे लगता है मैंने कोई गलत बात कर दी है।
हाँ हाँ, ना ना, बिल्कुल नहीं।
बताओ ज़रा।
<laughs>
<laughs>
<laughs> हाँ जी, मुझे प्यार नहीं होगा लेकिन हम अच्छे दोस्त ज़रूर बन सकते हैं।
तो ड्रामे में सवस आ, अच्छा, तो प्यार नहीं करेंगी, दोस्ती आप कर लेंगी।
जी बिल्कुल, इस तरह तो मुझे भी कभी इनसे प्यार ना होता।
लेकिन वो सावस और बुरकू हैं।
ओ, ओ मुझे लगा कि शायद हम दोनों की बात हो रही है।
ओह, अब सबसे पहले तो हम इस मसले का हल निकालेंगे।
<laughs>
इरम से पूछते हैं, आइए। इरम, क्या आपने ये ड्रामा देखा है?
मैं बार बार इसका नाम भूल जाती हूँ, माफ़ कीजिएगा। मैं अपने आप को इसमें शुमार नहीं करना चाहती।